अस्सलाम वालेकुम। एच के प्रैक्टिकल में ऑर्डर्ड लिस्ट विद अल्फ़ाबेट कैसे क्रिएट करते हैं इसको देखेंगे। सबसे पहले ओपनिंग टैग लिखेंगे हम less than H T M L greater than, फिर क्लोजिंग टैग लिखेंगे less than slash H T M L greater than. जितना भी हमारी टैग्स या कोडिंग आएगी वो इस ओपनिंग टैग और क्लोजिंग टैग के दरमियान में आएगी। सो, सबसे पहले हमारे पास आ जाता है head, H E A D head. Head में हम लिखते हैं वेब पेज का title, T I T L E title. Title में हम जो है वो लिखना चाहते हैं ऑर्डर्ड लिस्ट विद अल्फ़ाबेट्स। हम जो है अब ऑर्डर लिस्ट प्रिपेयर करना चाहते हैं अल्फ़ाबेटिकली, तो order list with alphabets, alphabets. Title का क्लोजिंग टैग लगाएंगे slash T I T L E title. Closing tag लगाया, हेड हमारे पास कंप्लीट हो गया है, slash H E A D head लिखेंगे क्लोजिंग टैग। अब हमारे पास आ जाती है बॉडी। बॉडी में हम इनिशियल टैग लगाएंगे एच वन और वो हमारे पास है ऑर्डर लिस्ट। ऑर्डर लिस्ट हम हेडिंग लिखना चाहते हैं बॉडी में, order list with alphabets, order list with alphabets. Closing tag लगाया एच वन का, फिर उसके बाद ओ एल, ओ एल टाइप लिखेंगे। टाइप हम इसकी रखना चाहते हैं अल्फ़ाबेटिकली, तो type is equal to A, type is equal to inverted commas में लिखेंगे ए, ग्रेटर देन का साइन लगाएंगे। अब लिस्ट हम प्रिपेयर करना चाहते हैं तो पहली लिस्ट में आइटम जो है वो हम फर्स्ट आइटम रखना चाहते हैं, फर्स्ट आइटम लिखना चाहते हैं, फर्स्ट आइटम। लिस्ट का क्लोजिंग टैग लगाया, फिर उसके बाद ओपनिंग टैग लगाया लिस्ट का, और फिर इसमें लिखना चाहते हैं सेकंड आइटम, सेकंड आइटम मैं इसे कैपिटल में लिखूंगी, सेकंड आइटम, सेकंड आइटम, और क्लोजिंग टैग फिर लगाएंगे स्लैश एल आई लिस्ट का। तीसरी लिस्ट में हम आइटम रखना चाहते हैं third item, T H I R D third item, closing tag लगाएंगे एल आई का, स्लैश एल आई। फिर फोर्थ लिस्ट, लिस्ट में फोर्थ नंबर पे हम रखना चाहते हैं फोर्थ आइटम, F O U R T H fourth item I T E M item slash L I closing tag लगाएंगे लिस्ट का। अब हमारे पास ये कंप्लीट हो चुकी है ऑर्डर लिस्ट, तो स्लैश ओ एल लिखेंगे और फिर उसके बाद स्लैश बॉडी लिखेंगे, B O D Y body. अब इसे सेव एज करेंगे, फाइल सेव एज डॉक्यूमेंट में जाएंगे, ऑल फाइल्स, यहाँ पे web page dot H T M L, web page dot H T M L लिखेंगे, फाइल को सेव करेंगे, फाइल को जाके चेक करेंगे, डॉक्यूमेंट में आउटपुट देखेंगे तो आप देख सकते हैं ये हमारे पास टाइटल है, ये हमारे पास एच वन हेडिंग है ऑर्डर लिस्ट विद अल्फ़ाबेट्स, और बाकी जितने भी फोर्थ आइटम आ रहे हैं वो ए बी सी डी में आ रहे हैं।